सरोज खान की तबेत को लेकि एक बहुत बड़ा अपडेट सामने आया है आये जानते हैं कि अब कैसी तबेत है सरोज खान के और क्या हुआ था उन्हें नमस्कार दोस्तों मैं हूं काजल सिंग और आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूं बिग हेडलाइन्स में दोस्तों कोरिग्राफर सरोज खान जो है अभी इस समय हॉस्पिटलाइज है क्यूंकि कल रात को उनको सास लेने में दिक्कत हो रही थी जिसके चलते कल रात 8 बजे उन्हें हॉस्पिटल में एड्मिट किया गया बैंडरा के गुरु नानक अस्पिटाल में सरोज खान को एड्मिट किया गया है पहले ऐसा कहा जा रहा था कि उनको कुवेड-19 की शिकाया था लेकिन फिर बाद में उनका क्रोना टेस्ट हुआ और क्रोना टेस्ट की रिपोर्ट सामनी आ गई है उनका क्रोना टेस्ट निगेटिव आया है जिसके बाद सरोज खान को अब लगभग 2-3 दिन तक हॉस्पिटलाइस को रख जाएगा उसके बाद उन्हें डिस्टाश दे दिया जाएगा अगर हम बात करें सरोज खान की हेल्थ के बाएर में तो अभी रिपोर्ट आ रही है कि उनकी जो हेल्थ है वो पहले से काफी बेटर है और उन्होंने बहुत जल्दी अपनी हेल्थ को रीकवर किया है सरोज खान की एज के अगर हम बात करें तो 71 years की सरोज खान हो चुकी है लेकिन अभी भी बॉलियोड में उनका जो दबदबा है कायम है अभी भी बहुत सारे कोरियोग्राफर्स को पीछे छोड़ बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दे सकती हैं सरोज खान 2000 से भी जादा मुवीज में सरोज खान ने धमाल मचाया है यानि कि 2000 से जादा मुवीज सरोज खान ने कोरियोग्राफ किये हैं सरोज खान की माले तो दहम दिल दे चुके सनम इसके अदावा शारू खान की सूपर हिट मूवीज और भी बहुत सारे जबी मिट की मूवीज ये इश्खाय जैसे बड़े-बड़े सॉंग्स में सरोज खान ने अपनी कॉरिग्राफी दिखाई है और वो एक बहुत ही उंदा कॉरिग्राफर है आज सरोज खान जो ऐसी स्तिती में है इससे सोचल मीडिया पर बावाल मचा हुआ है कि सरोज खान जल्दी से ठीक हो जाए और वो जल्दी से वापस आ जाए उनके गाने हम देखें और जिस तरह की कॉरिग्राफी वो करती है अभी भी बहुत सारे स्तौंग्स को हम देखना चाहते हैं जो कि आपने कॉरोग्राफ किये हैं तो जल्दी से ठीक हो कि आप वापस आजाए दोस्तों कमेंट सेक्षिन में आप भी कमेंट करके वैस्भी शुच दे सकते हैं और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्स्